हाँ बेटे गुड आफ्टरनून। ठीक है, तो लास्ट लेक्चर में हम लोग electromagnetic waves की properties डिस्कस कर रहे थे। Electromagnetic wave varying electric field varying magnetic field से बनती हैं। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के परपेंडिकुलर, और electromagnetic वेव का जो प्रोपोगेशन होगा उसकी जो वेलोसिटी होगी वो किससे मिलेगी हमें, ई क्रॉस बी वेक्टर से। फिर electromagnetic वेव की वेलोसिटी किसी मीडियम में क्या होगी, one by under root permeability into permittivity of that medium. याद आ रहा है? ठीक है ना। ये तो ये जो भी हमने पॉइंट डिस्कस करे थे, जो भी छः सात आठ पॉइंट डिस्कस किए थे हम लोगों ने, वो सारे तुम्हारे रिवाइज्ड होंगे। तो जो न्यूमेरिकल्स हम लोग लास्ट क्लास में कर रहे थे उसी को भी मैं आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ। ठीक है, ये दो न्यूमेरिकल हमारे एनसीईआरटी के रह गए थे, उनको पहले डिस्कस करते हैं, फिर हम electromagnetic waves के स्पेक्ट्रम को डिस्कस करेंगे आज। ठीक है, तो चलो अभी ये अगला एग्जाम्पल जो तुम्हारे सामने मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, अगला न्यूमेरिकल, इस क्वेश्चन को समझो, इस न्यूमेरिकल की लैंग्वेज को समझो। Light with an energy flux of 18 watt per centimeter square. एक सेकेंड, हाँ बेटे sorry. Light with an energy flux of 18 watt per centimeter square falls on a non-reflecting surface at normal incidence. If the surface has an area of 20 centimeter square, find the average force exerted on the surface during a 30 minute time span. ठीक है, तुम्हारे पास कोई सरफेस है, उसके ऊपर रेडिएशंस आके गिर रहे हैं, कैसे गिर रहे हैं, नॉर्मली, ठीक है ना। और सरफेस कैसा है, तुम्हें सरफेस कैसा बता रखा है, नॉन रिफ्लेक्टिंग। तो जो भी रेडिएशन गिरने वाले हैं वो सारे के सारे इस पे एब्जॉर्ब हो जाने वाले हैं और इसके ऊपर कुछ फोर्स एग्जर्ट करने वाले हैं। कितनी फोर्स एग्जर्ट करने वाले हैं, फोर्स हमें निकालनी है, average force exerted by these radiation on the surface. ठीक है, तो स्टार्ट करें। चलो सबसे पहले सरफेस के ऊपर रेडिएशन जो फॉल हो रहे हैं उन रेडिएशन की इंटेंसिटी बता रखी है। जिस क्वेश्चन को जैसे एनसीईआरटी सॉल्व करता है, पहले मैं एनसीईआरटी की कहानी सुना देता हूँ। तो यहाँ पे रेडिएशंस की जो इंटेंसिटी है that is 18 watt per centimetre square. तो ये रेडिएशन जब सरफेस पे जाके गिरेंगे, सरफेस को एनर्जी मिलेगी, ठीक है ना। Energy received by the surface कैसे निकालोगे, तो इंटेंसिटी हमें दे रखे है 18 watt per centimetre square. Intensity को मैं आई से दिखा देता हूँ, ठीक है ना। इंटेंसिटी को मैं कैपिटल I से दिखा देता हूँ। तो इंटेंसिटी हमें पता है, इंटेंसिटी क्या होती है, energy per unit area per unit time, ये पता है सबको। तो intensity into area into time क्या आ जाएगा हमारे पास, energy falling on the surface. तो इंटेंसिटी कितनी है, 18 वॉट पर सेंटीमीटर स्क्वायर। एरिया कितना बता रखा है हमें, 20 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो energy per unit area per unit time into area क्या आ गया, power. Power into time, time कितना इंटरवल दे रखा है तुम्हें क्वेश्चन में, 30 मिनट। 30 मिनट, एक मिनट में 60 सेकेंड्स। तो intensity energy per unit area per unit time into area into time, energy falling on the surface आ गया, ठीक है ना। इसके बाद हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा था momentum delivered by radiation falling on a surface, ठीक है ना। मोमेंटम, हाँ फिर कोई बात नहीं, तो हो सकता है तो सही कह रहा हो, अभी देखते हैं उसको भी। मोमेंटम की बात करते हैं हम लोग, ठीक है। मोमेंटम हम लोगों ने लास्ट क्लास में एनसीईआरटी जब डिस्कस कर रहे थे तो फॉर्मूला पढ़ा था हमने, momentum delivered by radiation which are completely absorbed by a surface, क्या होता है, momentum transferred will be U by C. तो तुमने जो ये एनर्जी कैलकुलेट करी है 18 into twenty into thirty into sixty divide by speed of light 3 into ten की power 8, speed of electromagnetic waves, क्या आ गया, मोमेंटम ट्रांसफर। तो इतना मोमेंटम रेडिएशंस ने सरफेस को प्रोवाइड किया होगा। और अब मोमेंटम आने के बाद फोर्स कैसे निकालोगे, तो force will be equal to change in momentum by change in time. तो मोमेंटम हम लोग निकाल ही चुके हैं, टाइम स्पैन हमें पता ही है कितना है, टाइम स्पैन कितना है, जितने टाइम में हमने ये एनर्जी निकाली है, जितना मोमेंटम ट्रांसफर कराया है, कितने टाइम स्पैन में करवाया है, 30 मिनट्स में, ठीक है ना। तो टाइम हमें मालूम है 30 मिनट, मोमेंटम ट्रांसफर हम निकाल चुके हैं, दोनों को डिवाइड करके फोर्स आ जाएगी, मोमेंटम बाय टाइम, टाइम कितना हो जाएगा 30 by sixty, thirty into sixty, sorry thirty minute into sixty कर दिया, सेकंड्स में कन्वर्ट कर दिया। कैलकुलेशन कर लोगे, क्या समझ में आया, स्टेप समझ में आया? सबसे पहले इंटेंसिटी दे रखी थी, into area into time, energy falling on the surface, ठीक है। रेडिएशन जो है, ये एनर्जी जो है कंप्लीटली एब्जॉर्ब हो गई, नॉन रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, तो momentum transferred is U by C, ठीक है। मोमेंटम आ गया, फिर मोमेंटम अपॉन टाइम से फोर्स आ जाएगा। क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये तो एनसीईआरटी का तरीका है, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा कैलकुलेशन को रिड्यूस कर सकते थे, इतनी तीन स्टेप में ना करके एक स्टेप में कहानी खत्म कर सकते थे। तो मैं जैसे मैं लास्ट क्लास में एंड कर रहा था, ठीक है, कोई भी तुम्हें फॉर्मूला क्वेश्चन में पता है तो बहुत बढ़िया, नहीं पता तो तुम सारे फॉर्मूले electromagnetic waves के बड़े इजीली डिराइव कर सकते हो यूजिंग डायमेंशनल एनालिसिस। तो ध्यान दो क्वेश्चन में प्रोवाइडेड क्या था हमें, इंटेंसिटी, रेडिएशन जो फॉल हो रहे हैं सरफेस के ऊपर, watt per centimetre square, watt क्या हो गया, एनर्जी पर यूनिट टाइम, आगे per centimetre square per unit area, energy per unit time per unit area. तुम्हें यूनिट से समझ में आ रहा है तुम्हें क्या प्रोवाइड कर रखा है, इंटेंसिटी। निकालना क्या है हमें, फोर्स। तो ध्यान से देखो मैं क्या दिमाग लगा रहा हूँ। इंटेंसिटी हम सबको पता है क्या होती है, energy per unit area per unit time. Energy का डायमेंशनल फॉर्मूला वही होगा जो वर्क का होगा, वर्क का डायमेंशनल फॉर्मूला वही होगा जो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट का होगा, इंटू एरिया इंटू टाइम। ठीक है, तो हमें क्वेश्चन में इंटेंसिटी गिवन है और फोर्स हमें निकालनी है। तो ध्यान दो फोर्स किसके बराबर हो जाएगी, फोर्स हो जाएगी intensity into area into time by displacement. मैं ध्यान दो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम क्या हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम क्या हो जाएगा, स्पीड, electromagnetic वेव की स्पीड। तो ध्यान दो force exerted will be equal to I into A upon C. कहानी खत्म। जो तीन तीन स्टेप में क्वेश्चन हो रहा था, इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं थी। अगर तुम थोड़ा सा दिमाग लगा लो, डायमेंशंस के साथ खेल लो, ठीक है, तो हमें समझ में आ रहा है force exerted will be equal to intensity of the radiation multiply by area of the surface divide by C. तो इंटेंसिटी कितनी थी हमारी, सॉरी 18 वाट पर सेंटीमीटर स्क्वायर। एरिया कितना था हमारा, 20 centimetre square. Intensity into area by C, C three into ten की पावर एट आंसर। अच्छा एक चीज और मुझे बताओ, सरफेस कंप्लीटली एब्जॉर्बिंग है, अगर यही सरफेस कंप्लीटली एब्जॉर्बिंग नहीं कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग दिया होता क्वेश्चन में, तुम्हारे आंसर पे क्या इफेक्ट पड़ता? अगर ये सरफेस कंप्लीटली एब्जॉर्बिंग के जगह कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग होता, तुम्हारे आंसर पे क्या फर्क पड़ता? बिल्कुल फोर्स क्या हो जाती है हमारी टू टाइम्स, ठीक है ना। मोमेंटम एमवी से जीरो हो गया तो ये आंसर है। अगर यहीं पे कंप्लीटली रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता तो सोचो मोमेंटम एमवी से माइनस एमवी, बॉल की तरह इमेजिन करो, तो मैं लास्ट क्लास में भी सिखा रहा था मैं, एमवी माइनस एमवी, मोमेंटम में चेंज टू टाइम्स हो जाता, टू एमवी हो जाता, तो फोर्स भी जो हमारी है वो टू टाइम्स हो जाती। क्लियर हो गया, संभाल लोगे? ठीक है, समझ में आ गया, नोट कर लिया सबने, कैलकुलेशन नोट कर ली। तो एनसीईआरटी के मेथड से भी कर सकते हो। Energy falling on the surface निकालो, एनर्जी बाय सी मोमेंटम आ जाएगा, मोमेंटम ट्रांसफर्ड, और फिर मोमेंटम अपॉन टाइम फोर्स, ठीक है ना। या फिर तुम सीधा अपना खुद का फॉर्मूला जनरेट कर सकते हो, force will be equal to intensity into area by speed of light.
ध्यान दो, नेक्स्ट एग्जांपल पे आते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल जो दे रखा है यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं हम लोग, calculate the electric and magnetic field produced by the radiations coming from a 100 watt bulb at a distance of 3 meter. Assume that efficiency of bulb is 2.5% and it is a point source. ठीक है, तुम्हारे पास जो बल्ब है, कोई बल्ब दे रखा है, उसे 3 मीटर के डिस्टेंस पे हम लोग रेडिएशन उससे रिसीव कर रहे हैं, और रेडिएशन, electromagnetic रेडिएशन जो हम रिसीव कर रहे हैं उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड क्या होगी, उसके ऊपर हमें कमेंट करना है। बल्ब को हमें पॉइंट सोर्स की तरह एज्यूम करना है और उसकी एफिशिएंसी 2.5% लेनी है। ठीक है ना। तो चलो सबसे पहले तो क्वेश्चन को समझना चालू करो। क्वेश्चन के अंदर हमारे पास बल्ब है, बल्ब को क्या मानना है हमने, point source. Point source bulb से क्या एमिट हो रहा है, ठीक है, रेडिएशन एमिट हो रहे हैं। रेडिएशन कहाँ जा रहे होंगे, रेडिएशन जो एमिट हो रहे हैं वो एमिट होके कहाँ जा रहे होंगे, चारों तरफ। ठीक है ना, पॉइंट सोर्स है, रेडिएशन एमिट कर रही है, और जो भी रेडिएशन एमिट हो रहे हैं वो रेडिएशन एमिट होके बल्ब से कहाँ जा रहे होंगे, इन ऑल डायरेक्शंस। ठीक है ना, जिस पॉइंट पे हम डिस्कशन कर रहे हैं वो कहाँ पर है, सोर्स से बल्ब से 3 मीटर की दूरी पे। चलो बात को समझो, विजुलाइज करना चालू करो, ध्यान से देखो। बल्ब से जो रेडिएशन निकले, निकलते ही वो चारों डायरेक्शन में स्प्रेड होने चालू हो गए। जैसे ही बल्ब से रेडिएशन निकले थे, बल्ब से जो भी एनर्जी निकली थी, निकलते ही वो बल्ब के ध्यान से देखो आसपास थी, पर जैसे जैसे ये रेडिएशन ट्रेवल करके बल्ब से दूर जा रहे हैं, बल्ब से एमिट हुई जो एनर्जी है वो स्प्रेड होती जा रही है, फैलती जा रही है। ठीक है, ध्यान से देखो, बल्ब से जो भी एनर्जी एमिट हो रही है वो स्प्रेड हो रही है ओवर एन एरिया। किस शेप का एरिया, जो भी एनर्जी एमिट हो रही है वो स्प्रेड होती जा रही है ओवर एन एरिया। ठीक है, वो एरिया की शेप बताओ, किस शेप में। हाँ गरिमा, बहुत बढ़िया हो रहा है, विजुलाइज हो रहा है ना। ये तो पेपर के ऊपर बना रहा हूँ तो circle ड्रॉ कर रहा हूँ, ध्यान से देखो। Radiation left right upward downward, out of the page into the page, it will be going, they will be going in all direction ना। तो ध्यान से देखो, जो भी एनर्जी है वो स्प्रेड होती जा रही है किसमें, over a sphere, spherical surface. ठीक है, तो ध्यान दो, जैसे ये रेडिएशन ट्रेवल करते करते 3 मीटर डिस्टेंस से पहुंचेंगे, जो एनर्जी है वो स्प्रेड हो जाएगी over area of Four pi are square. ठीक है, तो ध्यान से देखो, मैं बात करता हूँ रेडिएशंस के फॉर्म में रिसीव होने वाली इंटेंसिटी की। थ्री मीटर डिस्टेंस पे जो हमें इंटेंसिटी रिसीव होने वाली है रेडिएशन से, energy receive per unit area per unit time, intensity जो रिसीव होने वाली है उसके बारे में बात करते हैं। तो चलो सबसे पहले intensity, energy per unit area per unit time में एनर्जी पर यूनिट टाइम क्या हो जाएगा? एनर्जी पर यूनिट टाइम क्या बोलोगे? पावर। ठीक है, बल्ब से रेडिएशन के फॉर्म में कितनी पावर आ रही है? कितनी पावर आ रही है? थ्री मीटर डिस्टेंस वाले पॉइंट पे जो हम लोगों ने स्फेरिकल सरफेस इमेजिन कर रहे हैं, स्फेरिकल सरफेस पे कितनी एनर्जी पहुँच रही होगी पर सेकंड? बहुत बढ़िया चिराग वैभव, क्या पहुँच रही होगी? 2.5 वॉट। ध्यान से देखो, बल्ब 100 वॉट का है पर एफिशिएंसी 2.5% ही है। 2.5% ऑफ 100 वॉट, तो कितने एनर्जी रेडिएशन के फॉर्म में एमिट हो पा रही है? 2.5। ठीक है, जो हमारे विजिबल स्पेक्ट्रम में जो हमारे को एनर्जी रेडिएशन एमिट हो रहे होंगे, इस पॉइंट तक पहुँच रहे होंगे, ठीक है ना, वो कितने होने वाले हैं तुम्हारे? 2.5 वॉट। ठीक है, तो पहले तो एनर्जी अपॉन टाइम को मैं पावर लिख रहा हूँ, पावर अपॉन एरिया इंटेंसिटी में पावर तुम लोगों ने अभी बताया 2.5 वॉट, और बल्ब से ये जो पावर एमिट हुई है जब ये थ्री मीटर डिस्टेंस पे पहुँची तो ये कितने एरिया में स्प्रेड हो चुकी है? Over a spherical surface. Spherical surface area क्या होगा? Four pi r square, radius कितना है हमारा? थ्री मीटर। कैसे निकाले इंटेंसिटी, समझ में आ रहा है? क्लियर हुआ? यहाँ तक समझ में आई कैलकुलेशन? तो चलो थ्री मीटर डिस्टेंस वाले पॉइंट पे जो हमें इंटेंसिटी मिल रही है, इंटेंसिटी रिसीव हो रही है, वो इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन हमारे पास आ गया। अब ध्यान दो, आगे दिमाग लगाओ, हमें क्या निकालना है थ्री मीटर वाले डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यूज। ठीक है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से स्पेस में एनर्जी होती है, electromagnetic waves की एनर्जी की हम लोग लास्ट क्लास में बात कर रहे थे। ठीक है, याद है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में इलेक्ट्रिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से energy density half epsilon naught E square, ठीक है ना, और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से energy density B square by two mu naught. ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से half epsilon naught E square, ठीक है ना राधिका वैभव, बढ़िया, बी और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से B square by two mu naught, याद है सबको? याद है सबको, पता है? ठीक है ना, पर ध्यान दो ये जो फॉर्मूले हैं half epsilon naught E square, B square by two mu naught, किसके फॉर्मूले हैं? एनर्जी डेंसिटी के। हमें डिस्टेंस थ्री मीटर पे अभी क्या पता है?
इंटेंसिटी। अरे मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो यहाँ पे एनसीईआरटी में फॉर्मूला यूज कर रखा है, एनसीईआरटी फॉर्मूला यूज करता है intensity is equal to energy density into C. तुमने लास्ट क्लास में एनसीईआरटी के जितना जितने भी properties थे, जितने भी पॉइंट थे, मैंने सारे के सारे तुम्हारे साथ ए टू जेड डिस्कस किए थे, पर कहीं पर भी ऐसा कोई रिलेशन थ्योरी में नहीं आया, पर न्यूमेरिकल में उसने ये रिलेशन यूज कर रखा है। कहाँ से निकाला होगा? थ्योरी में ये रिलेशन कहीं नहीं पढ़ाया, ठीक है ना, और आगे न्यूमेरिकल में ये फॉर्मूला यूज कर रहा है वो पीछे सॉल्ड एग्जाम्पल में, तो कहाँ से निकाला है? ऑब्वियसली कहाँ से निकाला हमें नहीं बता रखा, पर ठीक है हम भी निकाल सकते हैं यूजिंग डायमेंशनल एनालिसिस, ठीक है ना। तो चलो थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं। इंटेंसिटी क्या होता है? Energy per unit area per unit time, ठीक है ना। इंटेंसिटी को हम रिलेट करना चाह रहे हैं एनर्जी डेंसिटी से। एनर्जी डेंसिटी क्या होगी? Energy per unit volume, energy per unit volume. तो एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम वाला एक्सप्रेशन लाने के लिए ध्यान दो, लेंथ से मल्टीप्लाई, लेंथ से डिवाइड। क्या कर दिया मैंने? एक्सप्रेशन को, इंटेंसिटी के एक्सप्रेशन को लेंथ से मल्टीप्लाई, लेंथ से divide, area into length, volume, energy upon volume, क्या आ गया अपने पास? एनर्जी डेंसिटी, ठीक है ना। और L upon T, distance upon time क्या हो जाएगा? स्पीड। और electromagnetic वेव में electromagnetic वेव की स्पीड सी। समझ में आया फॉर्मूला जो एनसीईआरटी ने यूज कर रखा है, हम भी निकाल सकते हैं यूजिंग डायमेंशनल एनालिसिस। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चैप्टर के अंदर कोई भी फॉर्मूला तुम्हें नहीं पता, तुम खुद डिराइव कर सकते हो यूजिंग डायमेंशनल एनालिसिस, ठीक है। तो ध्यान से देखो, डिस्टेंस थ्री मीटर पे हमें इंटेंसिटी पता है, बल्ब से जो भी पावर एमिट हो रही थी, जैसे जैसे वो पावर ट्रेवल करते हुए, एनर्जी ट्रेवल करते हुए आर डिस्टेंस से पहुंची, तो वो स्प्रेड हो गई over an area of four pi r square. Power spread हो गई over an area of four pi r square, power upon area, intensity आ गई। डिस्टेंस थ्री मीटर पे हमें इंटेंसिटी पता है, इंटेंसिटी अपॉन सी क्या दे देगा? एनर्जी डेंसिटी क्या दे देगा हमें? एनर्जी डेंसिटी। और electromagnetic वेव की एनर्जी डेंसिटी क्या होगी? Half epsilon naught E square plus B square by two mu naught. याद है सबको? इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से half epsilon naught E square, magnetic field की वजह से B square by two mu naught, ठीक है। और ध्यान दो, लास्ट क्लास में तुम्हें मैंने रियलाइज कराया था, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से एनर्जी डेंसिटी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में मैग्नेटिक फील्ड की वजह से आने वाली एनर्जी डेंसिटी दोनों कैसी होती हैं? इक्वल।
ठीक है ना? तो ध्यान से देखो, आई बाय सी को मैं half epsilon naught E square plus half epsilon naught E square, B square by two mu naught half epsilon naught E square के बराबर ही होगा। इस बात को यूज करते हुए half epsilon naught E square plus half epsilon naught E square, epsilon naught E square से रिप्लेस कर सकता हूँ। चला के दिमाग, ठीक है ना? तो I by C, intensity upon C, energy density आ गई। Energy density half epsilon naught E square plus B square by two mu naught होगी। But from past discussion we know half epsilon naught E square and B square by 2 mu naught. Energy density due to electric field and energy density due to magnetic field in electromagnetic waves are equal. तो B square by 2 mu naught को अभी मैंने half epsilon naught E square से रिप्लेस कर दिया। Half epsilon naught E square plus half epsilon naught E square, epsilon naught E square. तो E की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास? E की वैल्यू क्या आ जाएगी? I upon epsilon naught C का अंडर रूट। ठीक है, समझ में आ गया। इंटेंसिटी तुम ऑलरेडी निकाल चुके हो। एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू हम सबको पता ही है, eight point eight five into ten की पावर माइनस ट्वेल्व, सी की वैल्यू थ्री इंटू टेन की power eight metre per second. Substitute करके ई निकाल लोगे। ई क्या है, कौन बताएगा मुझे ई क्या है? कैपिटल ई हमने निकाल लिया, ये कैपिटल ई क्या है? अरे कैपिटल ई क्या होता है? इलेक्ट्रिक फील्ड। चलो electromagnetic फील्ड में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट या वेरिंग? गरिमा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट होती है, वेरिंग होती है? ठीक है, जो उसमें वेरिंग होती है ना, जब इलेक्ट्रिक फील्ड वेरिंग होती है तो ये हमने कौन सी वैल्यू निकाल दी है? हाँ saksham, बहुत बढ़िया, आर एम एस। नहीं समझे? ठीक है ना, obviously half epsilon naught E square क्या है? एनर्जी डेंसिटी की मीन वैल्यू। एनर्जी डेंसिटी की मीन वैल्यू से तुम्हें क्या मिलेगी? ई स्क्वायर की मीन वैल्यू। एनर्जी डेंसिटी की मीन वैल्यू से तुम्हें क्या मिलने वाला है? इलेक्ट्रिक फील्ड के स्क्वायर की मीन वैल्यू। और फिर तुम उसका अंडर रूट कर दे रहे हो, अंडर रूट कर रहे हो स्क्वायर के मीन का रूट, स्क्वायर्स के मीन का रूट, कौन सी वैल्यू मिल रही है हमें? आरएमएस। ठीक है ना, तो आरएमएस वैल्यू यहाँ से आ गई। और इसकी पीक वैल्यू बतानी हो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में इलेक्ट्रिक फील्ड की पीक वैल्यू बतानी हो तो क्या करोगे?
क्या करोगे? रूट टू टाइम्स, ठीक है ना? समझ में आता है सबको, दिमाग चलता है? ये तुमने जो इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली है, ठीक है ना, ये आरएमएस वैल्यू आ गई है, और फिर पीक वैल्यू निकालनी हो तो सिंपली रूट टू टाइम्स कर देना, ठीक है। खैर इलेक्ट्रिक फील्ड की आरएमएस वैल्यू आ गई। हमसे तो क्वेश्चन में इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड दोनों पूछी थी। मैग्नेटिक फील्ड कैसे निकालोगे? बहुत बढ़िया, E is equal to V B, ठीक है ना श्रेया? फिर से डायमेंशन एनालिसिस हमने देखा था, इलेक्ट्रिक फील्ड का, इलेक्ट्रिक फोर्स का formula Q E, magnetic field का फोर्स का formula Q V B, dimensionally दोनों इक्वल हैं, क्यू से क्यू कैंसिल, ई का dimensional formula will be equal to V into B का डायमेंशनल फॉर्मूला। तो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में रिलेशन हो गया, E is equal to V into B, electromagnetic wave की वेलोसिटी सी, तो मैग्नेटिक फील्ड किसके बराबर आ जाएगी? ई बाई सी, ठीक है। तो तुम इलेक्ट्रिक फील्ड तो निकाल ही चुकी हो, डिवाइड बाय सी कर दो, RMS value of E by C करोगे तो बी की आरएमएस वैल्यू आ जाएगी, इंटू रूट टू कर दोगे तो पीक वैल्यू आ जाएगी। आगे समझ में आ गया? तो बल्ब से डिस्टेंस थ्री मीटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड बतानी थी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वैल्यू बतानी थी और मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू बतानी थी, दोनों निकाल दी हमने, हो गया क्वेश्चन सॉल्व। और फिर से रियलाइज करो क्वेश्चन के अंदर ये फॉर्मूला यूज हो रहा था जो थ्योरी में कहीं नहीं दे रखा था, तो कोई भी ऐसा फॉर्मूला रिलेशन जिसकी तुम्हें क्वेश्चन में न्यूमेरिकल सॉल्व करने में जरूरत पड़ जाए वो तुम्हें नहीं आता, तुम खुद डिराइव कर सकते हो। क्लियर हो गया, समझ में आ गया, नोट किया सबने? चलो अभी नेक्स्ट जो हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं electromagnetic स्पेक्ट्रम। Electromagnetic waves के अंदर जो भी हमारी वेवलेंथ्स होती हैं, जो भी हमारी फ्रीक्वेंसीज होती है, उनको हम कुछ पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं और अलग अलग सेगमेंट्स को, अलग अलग बैंडविड्थ को हम कुछ अलग अलग नेम्स प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। जैसे तुम्हारे सामने ये देख रहे हो gamma rays, X rays, ultraviolet rays, visible rays, rays, infrared electromagnetic waves, ठीक है, microwaves, short radio waves, AM waves, ठीक है। ये सारी जो हमारी electromagnetic waves का पूरा स्पेक्ट्रम है उसको अभी हम डिस्कस करने वाले हैं और उसको अलग अलग पार्ट्स पे डिवाइड करने वाले हैं depending upon the values of their wavelength and their frequencies. तो ये सबसे पहले हमारे एनसीईआरटी के अंदर ये डायग्राम दे रखा है, वही डायग्राम तुम्हारे सामने मैंने यहाँ पे दिखा दी है, ठीक है। इस डायग्राम के थ्रू तुम लोगों ने याद करना है। किसी बच्चे का मेरे पास मैसेज आया था कि सर ये सारी वैल्यूज हमें याद करनी पड़ेंगी, तो हाँ जी भाई तुम्हें सारी वैल्यूज याद करनी पड़ेंगी, ठीक है ना। गामा रेज की फ्रीक्वेंसी रेंज क्या होती है, वेवलेंथ रेंज क्या होती है, ठीक है ना। एक्स रेज की frequency range, wavelength range, ultraviolet radiations के X rays, wavelength range, frequency range, सारी तुमने याद करनी पड़ेंगी, ठीक है ना। ये सब कुछ तुमने याद करना है। क्वेश्चन जो आते हैं हमारे डायरेक्ट भी आते हैं, इनडायरेक्ट भी आते हैं, ठीक है ना। तुम्हें कोई भी पर्टिकुलर वेवलेंथ बता दी, ठीक है, जैसे तुम्हें वेवलेंथ बता दी 900 नैनोमीटर, ठीक है, 900 nanometre will be A B C D चार ऑप्शन, ठीक है cbse में स्कूल एग्जाम में हमारा क्वेश्चन आ सकता है 900 nanometre is a wavelength of some electromagnetic wave, that electromagnetic wave will lie in which which part of the spectrum. ठीक है, समझ में आ रहा है? तो क्वेश्चन दोनों तरीके से आ सकते हैं। अल्ट्रावायलेट रेज की वेवलेंथ की रेंज बताओ, ठीक है ना, अल्ट्रावायलेट जो, ठीक है, लवन ने जितने दे रखे ना उतने ही है बस, अपने और मत क्रिएट कर, ठीक है। अल्ट्रावायलेट जो रेज होती है, आगे इनके फर्दर और डिवीजन हो सकते हैं, उसके ऊपर जितना हमारे सिलेबस में हम पढ़ेंगे। अल्ट्रावायलेट जो रेज होती है हमारी, ठीक है, उसकी वेवलेंथ रेंज बताओ, उसकी फ्रीक्वेंसी रेंज बताओ। कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव स्पेक्ट्रम का कोई भी तुम्हारे को पार्ट दे देंगे, इंफ्रारेड दे दिया, गामा रेज दे दी, एक्स रेज दे दी, कोई भी पर्टिकुलर स्पेक्ट्रम का पार्ट दे देंगे, उसकी फ्रीक्वेंसी रेंज पूछ लेंगे, उसकी वेवलेंथ रेंज पूछ लेंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बन सकता है तुम्हारा, स्कूल में cbse में वन मार्क क्वेश्चन भी बन सकता है, रिवर्स क्वेश्चन भी आ सकता है, फ्रीक्वेंसी रेंज वेवलेंथ रेंज ना बता के कोई पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी बता दे, कोई पर्टिकुलर वेवलेंथ बता दे, और तुमसे पूछे कि ये फ्रीक्वेंसी रेंज या ये सॉरी ये फ्रीक्वेंसी वैल्यू या ये वेवलेंथ की वैल्यू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव स्पेक्ट्रम के कौन से पार्ट के अंदर लाई करती है। सारे क्वेश्चन समझ में आ रहा है? तो ये सारी फ्रीक्वेंसी रेंज, सारी वेवलेंथ रेंज तुमने याद करनी है। आज वाली क्लास में हम लोग जितना भी एनसीईआरटी में दे रखा है मैं सारा का सारा तुम्हारे सामने डिस्कस करूंगा, और मैं तुम्हें हिंट कर देता हूँ तुम लोगों ने क्या करना है। तुमने हर तरह की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फ्रीक्वेंसी रेंज, की वेवलेंथ रेंज, ठीक है, वेव की फ्रीक्वेंसी रेंज, वेव की frequency range, wavelength range, frequency range याद करनी है। इसके बाद वो प्रोड्यूस कैसे होती है, उनके यूजेस कैसे होते हैं, उनके डिटेक्शन कैसे होते हैं, प्रोडक्शन, डिटेक्शन, यूजेस, ठीक है, वेवलेंथ रेंज, फ्रीक्वेंसी रेंज। कितनी बातें याद करनी है? हर टाइप ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के बारे में कितनी बातें याद करनी है हमने? पांच, ठीक है ना। कौन कौन सी पांच? हर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, हर टाइप ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की wavelength range, frequency range, produce कैसे होती हैं, डिटेक्ट कैसे होती हैं, उनके यूजेस क्या हैं, ठीक है ना। तो पहले तो चलो एनसीईआरटी में जो जो चीजें लैंग्वेज के फॉर्म में दे रखी हैं वो सारी कहानियां पढ़ लेते हैं। उसके बाद लास्ट पे हम लोग उस टेबल वेबल की बात करेंगे जिसके अंदर ये सारी बातें हम सब्सटीट्यूट कर देंगे, ठीक है। तो ये डायग्राम है, ठीक है, ये डायग्राम के थ्रू तुमने हर एक तरह की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वेवलेंथ रेंज और frequency range, left hand side पे फ्रीक्वेंसीज बता रखी है, राइट हैंड साइड पे वेवलेंथ बता रखी है। अच्छा, मैं आगे बढ़ूं उससे चीज एक पहले एक चीज और रियलाइज करा देता हूँ। तुम देख रहे हो यहाँ पे कुछ पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसीज हैं जो एक्सरेज में भी आ रही हैं और गामा रेज में भी आ रही है, ठीक है ना। तो कोई पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी हमें दे दी जाए तो ये एक्सरे भी हो सकती है। तुम देख रहे हो ये पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे जो तुमको वेव मिल रही है वो एक्सरे भी में भी लाई कर सकती है, और वो गामा रेज में भी लाई कर सकती है। फिर डिफरेंस कैसे पता चलेगा कौन सी एक्सरे है कौन सी गामा रे, ठीक है। कोई पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी ऐसी है या कोई पर्टिकुलर वेवलेंथ ऐसी है जो एक्सरेज में भी लाई कर रही है और गामा रेज में भी लाई कर रही है, तो हमें पता कैसे चलता है कि वो एक्सरे है या गामा रे है, तो उसके प्रोडक्शन के मेथड्स, ठीक है। अभी आगे हम डिस्कशन में पढ़ने वाले हैं एक्सरेज कैसे प्रोड्यूस होती हैं, गामा रेज कैसे प्रोड्यूस होती हैं। तो मान लो स्केल के ऊपर तुम्हें जो भी मैंने ये फ्रीक्वेंसी मार्क करके दे दी, ये फ्रीक्वेंसी की जो वेव है वो प्रोड्यूस किस मेथड से हुई है, ठीक है, that will decide कि it is going to be a gamma ray और it is going to be an X-ray. Clear हो गया, ठीक है ना। तो बाद में कुछ लोग मुझसे तंग, बाद में तंग करते हैं कि सर यहाँ पे देख लो कुछ पर्टिकुलर वेवलेंथ है जो एक्सरेज में भी लाई कर रही हैं और वो पर्टिकुलर वेवलेंथ गामा रेज में भी कंसिडर हो रही है, तो हम इस पर्टिकुलर वेवलेंथ को एक्सरे मानेंगे या गामा रे मानेंगे। तो एक्सरे और गामा रे मानने के लिए हमें चेक करना पड़ेगा कि वो प्रोड्यूस कैसे हुई है। क्लियर हो गया, सबको समझ में आ रही है मेरी बात, ठीक है ना। तो ध्यान से देखो स्केल पे तुम्हारे को ये वेवलेंथ मिल रही है टेन की पावर माइनस टेन मीटर, तो टेन की पावर माइनस टेन मीटर क्या होगा, एक्सरे, ठीक है ना। टेन की पावर माइनस फोर्टीन मीटर क्या होगा, गामा रे, ठीक है ना। और तुम ध्यान से देखो टेन की power minus twelve metre, ten की power minus twelve metre x-ray भी है और गामा रे भी है, तो टेन की पावर माइनस ट्वेल्व मीटर का कोई रेडिएशन मिल रहा है वो एक्सरे होगा या गामा रे होगा, तुम्हें डिसाइड करना है। तो तुम सामने एग्जामिनर से क्या पूछोगे, भाई बताओ ये वेव प्रोड्यूस कैसे हुई है। अगर टेन की पावर माइनस ट्वेल्व मीटर की कोई वेवलेंथ प्रोड्यूस हो रही है तो वो प्रोड्यूस होने का प्रोडक्शन का मेथड क्या है, वो मेथड जानने के बाद तुम कमेंट कर पाओगे कि वो गामा रे है या वो एक्सरे है। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट। तो कुछ पर्टिकुलर वेवलेंथ है वो तुम बता ही दोगे एक्सरे है, कुछ पर्टिकुलर वेवलेंथ ऐसी है जो सिर्फ गामा रेज है, और कुछ पर्टिकुलर बैंडविड्थ ऐसी है जिनमें लाई करने वाली वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी एक्सरे भी हो सकती है, गामा रेज भी हो सकती है। डिफरेंशिएट करने के लिए we have to check how they are produced, ठीक है ना। और तुम देख रहे हो यहाँ पे डायग्राम के अंदर जो हमारा विजिबल स्पेक्ट्रम है, वायलेट से लेकर रेड तक कलर तक जितने भी हमारे विजिबल स्पेक्ट्रम में लाई करने वाले कलर्स होते हैं उनको यहाँ पे छोटे से सेगमेंट को उन्होंने यहाँ पे मैग्नीफाई करके दिखा रखा है, ठीक है। और तुम नोट कर लो, तुम्हारा तो विजिबल स्पेक्ट्रम होता है that lies from 400 nanometre to 700 nanometre. 400 nanometre से 700 नैनोमीटर तुम्हारा विजिबल स्पेक्ट्रम होता है। 400 नैनोमीटर से कम वेवलेंथ होगी तो वायलेट से ऊपर सोचो क्या आएगा, अल्ट्रा वायलेट। 400 नैनोमीटर से कम वाली वेवलेंथ क्या हो जाएगी, अल्ट्रा वायलेट। 700 नैनोमीटर कौन से कलर को रिप्रेजेंट कर रहा है, रेड कलर को। 700 नैनोमीटर कौन से वेवलेंथ को रिप्रेजेंट कर रहा है, visible light of red colour. तो वेवलेंथ जो 700 नैनोमीटर से ज्यादा होगी, waves electromagnetic वेव जिनकी वेवलेंथ 700 नैनोमीटर से ज्यादा होंगी वो किसको रिप्रेजेंट करेगी, इंफ्रारेड, ठीक है ना। तो वायलेट से पहले अल्ट्रावायलेट, रेड के बाद इंफ्रारेड। समझ में आ रहा है याद करने का तरीका? तो एक तो ये स्पेक्ट्रम तो तुम याद कर ही लो, 400 से 700, 400 नैनोमीटर से 700 विजिबल स्पेक्ट्रम, 400 से पहले अल्ट्रावायलेट, 700 नैनोमीटर के बाद अल्ट्रावायलेट, सॉरी 700 नैनोमीटर के बाद रेड के बाद इंफ्रारेड। चलो आगे जो चीजें हैं ये तुम अपने आप भी एनसीईआरटी से रीड कर सकते थे। चलो तुम लोग अपने आप पढ़ोगे नहीं पढ़ोगे विश्वास नहीं है, तुम मिलके रीडिंग लगा लेते हो, ठीक है ना। चलो सबसे पहले जो हमारे एनसीईआरटी में डिस्कस कर रखा है, they are discussing about radio waves, ठीक है ना। रेडियो waves का सबसे पहले प्रोडक्शन, प्रोड्यूस कैसे होती है, तो radio waves are produced by accelerated motion of charges in conducting wires, ठीक है। कोई भी वायर है उसके अंदर तुम्हारे चार्ज पार्टिकल एक्सेलरेट हो रहे हैं, तो those accelerated charge particles are going to produce radio waves. Radio waves के यूजेस क्या होते हैं, तो यूजेस इन्होंने बता रखे हैं, ठीक है। रेडियो waves नाम से तुम्हें समझ में आ रहा है, रेडियो सिग्नल्स वगैरह के काम आने वाला है। तो they are used in radio and television communication system, ठीक है। हमारे एनसीईआरटी का लास्ट चैप्टर कम्युनिकेशन सिस्टम है, उसके अंदर इसको थोड़ा और डिटेल में पढ़ा रखा है, अभी ब्रीफ में यहाँ पे बता रखा है। They are used in radio and television communication system. Frequency range क्या होगी इसकी, रेडियो waves की फ्रीक्वेंसी रेंज क्या होगी, तो they are generally in the frequency range of 500 kilohertz to 1000 megahertz, 500 kilohertz to 1000 megahertz, ठीक है ना। ये सारी बातें तुम नोट कर सकते हो तो नोट करते चला जाओ, नहीं नोट कर पा रहे तो एनसीईआरटी में तुम्हें सब लिखा हुआ मिल जाएगा, वहां पे अंडरलाइन कर लेना, ठीक है। इसके बाद ये रेडियो waves को इन्होंने अलग अलग पार्ट में डिवाइड कर रखा है। जैसे सबसे पहले ये बात कर रहे हैं amplitude modulated radio waves. Amplitude modulated radio waves क्या होती हैं, इनका बैंडविड्थ क्या होता है, 530 kilohertz to 1710 kilohertz. देख रहे हो सारे अपने आप में क्वेश्चन सही है, ठीक है ना। Higher frequency up to 54 megahertz are used for short wave bands. TV wave range from varies from 54 megahertz to 890 megahertz. जो रेडियो सिग्नल्स होते हैं 530 टू 1710 किलोहर्ट्ज, जो तुम्हारे टीवी के जो सिग्नल्स होते हैं उनके लिए जो बैंडविड्थ यूज होती है, फ्रीक्वेंसी रेंज यूज होती है 54 मेगाहर्ट्ज टू 890 मेगाहर्ट्ज, ठीक है। एफएम चैनल जो हम लोग सुनते हैं, एफएम चैनल जो बैंडविड्थ यूज करता है, फ्रीक्वेंसी यूज रेंज यूज करता है रेडियो waves की, कौन सी यूज करता है, 88 मेगाहर्ट्ज टू 108 मेगाहर्ट्ज। और जो हमारे सेलुलर फोन्स होते हैं वो जो रेडियो सिग्नल्स यूज करते हैं आपस में कम्युनिकेट करने के लिए, they lie in ultra high frequency band, ठीक है ना। बेसिकली थाउजेंड मेगाहर्ट्ज के आसपास, 900 मेगाहर्ट्ज टू थाउजेंड मेगाहर्ट्ज के आसपास। तो बिल्कुल अल्ट्रा लेवल, मतलब बिल्कुल हाईएस्ट लेवल ऑफ फ्रीक्वेंसीज को जो यूज कर रहे होते हैं, they those are cellular signals, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स हैं तुम लोगों ने याद करने हैं, एनसीईआरटी में दे रखे हैं, स्कूल में भी आ सकते हैं, कंपटीशन एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं।
चलो नेक्स्ट सेकंड जो हमारे एनसीईआरटी में डिस्कस कर रखा है अबाउट माइक्रोवेव्स, ठीक है ना। माइक्रोवेव अगर हम लोग घरों में यूज कर ही रहे हैं, उसके अंदर जो रेडिएशन यूज होते हैं, Electromagnetic Waves यूज होती हैं, those are called microwaves. तो सबसे पहले माइक्रोवेव्स की फ्रीक्वेंसी बता रखी है। Microwaves, short wavelength radio waves have frequencies in the range of gigahertz, ठीक है। जो माइक्रोवेव्स की फ्रीक्वेंसी रेंज होगी it will be in the range of gigahertz, ठीक है। इसके बाद प्रोडक्शन, प्रोड्यूस कैसे होती हैं, they are produce by special vacuum tubes, ठीक है। कुछ वैक्यूम ट्यूब्स के तुम्हें एग्जांपल्स दे रखे हैं, स्कूल में आ जाए कि कैसे प्रोड्यूस होती हैं, तो they are produce in some special vacuum tubes, ठीक है। एनसीईआरटी में कुछ नाम भी दे रखे हैं, ये भी तुम लोग पढ़ के रख सकते हो, ठीक है, याद आ जाएगा एग्जाम में पढ़ के, ठीक है। ऑप्शंस दे रखे हैं तो पढ़ के याद आ सकता है, ठीक है। यूजेस, यूजेस क्या होंगे, तो due to their short wavelength they are suitable for the radar system using aircraft navigation, ठीक है। रेडार वगैरह के बारे में तुम लोग बचपन से सुनते ही आ रहे होगे, ठीक है। तो रेडार सिस्टम्स के अंदर जो होती है माइक्रोवेव्स ही यूज हो रही होती है। तो radar also provide the basic basis of speed guns, ठीक है। जैसे अब क्रिकेट मैच के अंदर तुम लोग देखते हो फास्ट बॉलर बॉल फेंक रहा है, उसकी स्पीड ये लोग बता देते हैं, ठीक है ना। उसकी स्पीड जज करने के लिए, टेनिस बॉल की सर्व, टेनिस में टेनिस सर्व की स्पीड चेक करने के लिए, सड़क के ऊपर तुम देखते हो ओवर स्पीडिंग व्हीकल्स होते हैं, उनकी स्पीड चेक करने के लिए माइक्रोवेव्स की हेल्प ली जाती है, ठीक है ना। तो कैसे स्पीड कैसे चेक करते हैं हम, रेडार की हेल्प से तो चेक करते हैं, और रेडार के अंदर जो waves यूज हो रही हैं those are microwaves. Microwaves are used in radar systems, पहला use. Second, they are use in microwaves, ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है माइक्रोवेव्स के अंदर, माइक्रोवेव ओवन्स के अंदर, ठीक है। तो microwave ovens are an interesting domestic, ठीक है, ये एनसीईआरटी के लैंग्वेज है, domestic application of these waves. In such ovens the frequency of microwaves is selected to match the resonant frequency of water molecules so that the energy from the microwaves is transferred efficiently to kinetic energy of the molecules. This raises the temperature of any food containing water. ठीक है ना, तुम देखते हो माइक्रोवेव के अंदर तुम अपना बर्तन रख दो, बर्तन के अंदर कुछ ना कुछ तुम अपना खाना डाल देते हो, तो पूरा जो बर्तन है वो गर्म नहीं होता, सिर्फ खाना खाना गर्म हो जाता है। या खाने के साथ जो तुम्हारे फूड के साथ जो तुम्हारे यूटेंसिल का पार्ट कांटेक्ट में आ रहा होता है, उतना उतना पार्ट गर्म हो रहा होता है, वो भी जो हीट गेन कर रहा होता है, ठीक है। तुम्हारा जो यूटेंसिल जो है वो ग्लास का मान लो कि बर्तन यूज कर लिया तुमने, यूटेंसिल यूज कर लिया, तो जो ग्लास का तुम्हारी बोल है वो गर्म हो गया, तो उतना ही पार्ट गर्म होता है जो फूड के साथ कांटेक्ट में होता है। तो बेसिकली उसने जो हीट ली है वो माइक्रोवेव से नहीं ली होती है, वो फूड से ली होती है। तो माइक्रोवेव ने तो अपनी जो एनर्जी दी होती है वो खाली किसको दी होती है, किसको दे रखी होती है, ठीक है ना, वाटर मॉलिक्यूल्स को, ठीक है ना। तो फूड के अंदर वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, उसको वो अपनी एनर्जी देते जाते हैं, वाटर को हीटअप करते जाते हैं, उससे फूड हीट हो जाता है, और फूड के साथ जितना पार्ट तुम्हारा यूटेंसिल का कांटेक्ट में होगा वो भी उससे हीट एक्सचेंज करके गर्म हो जाएगा, बट रिमेनिंग पार्ट तुम देखते हो वो ठंडा रहता है, नॉर्मल टेम्परेचर पे रहता है। क्लियर हो गया? चलो माइक्रोवेव के बाद नेक्स्ट जो हमारे डिस्कशन कर रखा है इंफ्रारेड waves, ठीक है। इंफ्रारेड waves प्रोड्यूस कैसे होती हैं? तो infrared waves are produced by hot bodies and molecules. कोई भी हीटेड बॉडीज है, ठीक है, इवन हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी में फूड जो है कन्वर्ट हो रहा है हीट एनर्जी में, ठीक है। हम लोग के अंदर जो भी हम फूड वगैरह लेते हैं उस, उससे जो भी हम एनर्जी डिराइव करते हैं उससे हमारे बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल हो रहा होता है। तो हमारे बॉडी के अंदर हीट डेवलप हो रही होती है, उससे हमारी बॉडी का एक टेम्परेचर मेंटेन हो रहा होता है। तो इंफ्रारेड रेज हमारी बॉडी भी एमिट कर रही है, तो कोई भी हीटेड बॉडी है, it is going to emit infrared waves. Frequency क्या होगी? This band lies adjacent to low frequency और long wavelength end of the visible spectrum. Visible spectrum तो मैं अभी मैं बता रहा था वायलेट से लेकर रेड, रेड के बाद इंफ्रारेड, ठीक है ना। तो जो भी फ्रीक्वेंसी रेंज तुम्हारे विजिबल स्पेक्ट्रम के बियॉन्ड होगी, ठीक है, विजिबल स्पेक्ट्रम में रेड कलर के बियॉन्ड होगी, ठीक है, those are going to be infrared waves. चलो इंफ्रारेड waves आर समटाइम्स, आगे क्या बता रहा है, are referred as heat waves, ठीक है। तुम्हें हीटिंग के काम आती है इंफ्रारेड waves भी जो है हीटिंग वाले इफेक्ट के काम आती है, इसलिए इनको हीट waves बोल देते हैं। This is because water molecule present in most material readily absorb infrared waves, ठीक है ना। तो इन वाटर के अलावा ये लोग एग्जांपल दे रहे हैं CO two, N H three also absorb infrared waves, ठीक है ना। कहीं पे भी तुम्हारे पास कोई चैम्बर है, उसमें सी ओ टू गैस है, उसमें एन एच थ्री गैस है, ठीक है ना, तो ये भी इंफ्रारेड रेज को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। At the same time water vapour है, वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, वो भी इंफ्रारेड रेज को एब्जॉर्ब करते हैं। तो after absorption their thermal motion increases, that is they heat up and heat their surrounding. खुद भी गर्म हो जाएंगे और इनके साथ कॉन्टेक्ट में आने वाली सराउंडिंग्स को भी हीट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। यूज क्या है, infrared lamps are used in physical therapy, ठीक है। कुछ थेरेपीज वगैरह होती है उनमें इंफ्रारेड रेज काम आती है, उन थेरेपीज में यूज होने वाले लैम्प्स को ये इंफ्रारेड लैम्प्स बोल देते हैं। Next, infrared radiation also play an important role in maintaining the earth temperature of earth, ठीक है। हमारा जो सराउंडिंग्स है, हमारा जो एटमॉस्फेयर है, उसके अंदर जो टेम्परेचर मेंटेन हो रहा है वो इंफ्रारेड रेज की वजह से ही हो रहा है। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में हम लोग पढ़ते रहते हैं, तो ग्रीन हाउस इफेक्ट जो हो रहा है, हीटिंग जो भी हमारी यहाँ पे कंट्रोल हो रही है, वो उसमें इंफ्रारेड रेज ही अपना पार्ट प्ले करती है। तो incoming visible light which passes relatively easily through the atmosphere, ठीक है। अल्ट्रावायलेट रेज जो होती हैं वो हमारे एटमॉस्फेयर को इजीली क्रॉस नहीं कर पाती। ऊपर में जो हमारी लेयर्स होती हैं, एटमॉस्फेयर की जो हमारी लेयर्स होती हैं, स्पेशली आयनोस्फीयर जिसको करके एक लेयर जो होती है, उसमें ये अल्ट्रावायलेट रेज मेजरली एब्जॉर्ब हो जाती हैं, बहुत कम अर्थ तक पहुँच पाती है। और जो हमारे विजिबल स्पेक्ट्रम है रेड से लेके वायलेट तक, वो बड़े इजीली क्रॉस करते हुए सारे लेयर्स को, एटमॉस्फेयर के लेयर्स को क्रॉस करते हुए अर्थ के सरफेस पर आ जाता है, ठीक है। तो incoming visible light is absorbed by earth surface and radiated as infrared longer wavelength radiations. तो विजिबल लाइट आ रही है अर्थ के सरफेस पे आ रही है, एब्जॉर्ब हो रही है, अर्थ का सरफेस उससे एनर्जी गेन करके हीट अप होके, हीट अप होके क्या कर दे रहा है, इंफ्रारेड रेज, इंफ्रारेड रेडिएशंस को एमिट कर दे रहा है। These radiation is trapped by greenhouse gases such as carbon dioxide and water vapour. तो हमारे एयर में कार्बन डाइऑक्साइड है, वाटर वेपर है, इंफ्रारेड रेज है, वो एनर्जी लेके हीट अप होके वो हीट को एटमॉस्फेयर में हमारे स्टोर करके रख लेती है। Infrared detectors are used in earth satellite both for military purpose and to observe growth of crops. ठीक है, यूजेस पूछ रहे हैं, जो भी यूजेस इन्होंने बता रखे हैं वो सारे यूजेस मैं तुम्हारे सामने फटाफट डिस्कस करता चला जा रहा हूँ। एक और use, electronic devices, for example semiconductor light emitting diode also emit infrared and infrared rays and are widely used in remote switches of household electronics. तो हमारे घर में जितने भी रिमोट्स होते हैं, टीवी के, वीडियो रिकॉर्डर्स के, हाई फाई सिस्टम, ठीक है, जो भी तुम देख रहे हो घर के अंदर तुम्हारे पास रिमोट्स हैं, दो those all the remotes are working on infrared waves, ठीक है ना। ठीक है, नेक्स्ट विजिबल रेज, ठीक है, नेक्स्ट जो हमारे डिस्कशन आता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के स्पेक्ट्रम में, विजिबल स्पेक्ट्रम, विजिबल रेज, ठीक है। तो it is a part of the spectrum that is detected by human eye, ठीक है। हमारी जो ह्यूमन आई होती है पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के स्पेक्ट्रम में जितने पार्ट को डिटेक्ट कर पाती है उसी को हमने विजिबल, विजिबल टू ह्यूमन, ठीक है ना, विजिबल रेज नाम दे दिया है। It from four into ten की पावर फोर्टीन हर्ट्ज टू सेवन इंटू टेन की पावर फोर्टीन हर्ट्ज। और इसकी वेवलेंथ की बात करें तो wavelength lies from, varies from seven hundred to four hundred nanometre, ठीक है ना। Four hundred nanometre violet colour, seven hundred nanometre तुम्हारा रेड कलर, बीच में तुम्हारे बाकी सारे कलर्स विबग्योर। यूजेस, ठीक है, यूजेस विजिबल लाइट के यूज तो हम सबको पता है। विजिबल लाइट एमिटेड और reflected from object around us provides us information about the world, ठीक है। Our eyes are sensitive to range of this range of wavelength. कोई भी ऑब्जेक्ट पे लाइट रेज गिरती है, विजिबल रेज गिरती हैं, टकरा के हमारी आँखों में एंटर करती हैं, हम उस चीज को देख पाते हैं, उस ऑब्जेक्ट को हम एनालाइज कर पाते हैं, ठीक है। इसके बाद ये लोग हिंट कर रहे हैं different animals are sensitive to different range of wavelength, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि जो ये विजिबल स्पेक्ट्रम जो हमारे ह्यूमन के लिए है वही सब बाकी एनिमल्स के लिए भी हो। जैसे एग्जांपल दे रहे हैं, snakes can detect infrared waves and the visible range of many insect extend well to into the ultraviolet range, ठीक है ना। कुछ लोग होते हैं जो अल्ट्रावायलेट रेज की हेल्प से भी चीजों को आसपास विजुअलाइज कर पाते हैं। तो अलग-अलग मैमल्स की अलग-अलग अपनी रेंज है, वेवलेंथ रेंज है, फ्रीक्वेंसी रेंज है, ठीक है। 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर वो वेवलेंथ रेंज है जो ह्यूमन आई डिटेक्ट कर पाती है। क्लियर हो गया?
तो चलो विजिबल रेज तो हमारे लिए पहले से ही हम फैमिलियर थे। नेक्स्ट हम लोग आ रहे हैं अल्फा अल्ट्रावायलेट रेज, ठीक है। तो अल्ट्रावायलेट रेज तुम्हें मैं अभी थोड़ी देर पहले हिंट कर रहा था, जिनकी वेवलेंथ वायलेट लाइट से भी कम होगी, 400 नैनोमीटर से भी कम होगी, वो क्या हो जाएंगी हमारी अल्ट्रावायलेट रेज। तो उनकी वेवलेंथ की पहले बात कर रहे हैं, it covers a wavelength range from 4 into ten की power minus seven metre, that is 400 nanometre, to 6 into ten की power minus ten metre, 0.6 nanometre, ठीक है। प्रोड्यूस कैसे होती हैं? तो ultraviolet radiation is produce by special lamps and very hot bodies. जो बहुत ही ज्यादा टेम्परेचर अचीव कर ले उन बॉडी से, या कुछ स्पेशल लैम्प्स होते हैं उनसे भी अल्ट्रावायलेट रेज एमिट होती है, ठीक है। इवन सन से भी, सन का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, उससे भी हमारे को अल्ट्रावायलेट रेडिएशन मिल रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट वही है, खैर, the sun is an important source of ultraviolet light, but fortunately most of the rays are absorbed by ozone layer in the atmosphere at an altitude of about 40 kilometer to 50 kilometer. तो अर्थ के सरफेस से 40 टू 50 किलोमीटर के बीच में ओजोन लेयर है, वो सन से आने वाली मैक्सिमम अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। अर्थ के ऊपर अल्ट्रावायलेट रेज सन से पहुंच रही होती हैं, बट बहुत कम इंटेंसिटी में, ठीक है। तो अगर ये ओजोन लेयर जो है डिप्लीट हो जाएगी, बोलते रहते हैं ना ओजोन लेयर डिप्लीट नहीं होनी चाहिए, तो ओजोन लेयर डिप्लीट हो जाएगी तो ultraviolet rays high radiation high intensities में सॉरी हमारे अर्थ के सरफेस तक पहुंच जाएगी, और ये जो रेज होती हैं ये ह्यूमंस के लिए हार्मफुल होती है। तो ultraviolet light is in large quantity, small quantity में नहीं, in large quantities are harm has harmful effect on humans. Exposure to ultraviolet radiation induces the production of more melanin, causing tanning of the skin, ठीक है। स्किन बर्न भी हो जाएगी बहुत ज्यादा रेडिएशन, अगर तुम अल्ट्रावायलेट रेडिएशन एब्जॉर्ब करके बैठ जाओगे तो स्किन बर्न्स भी हो सकते हैं। चलो इसके बाद छोटा सा एक पॉइंट बता रखा है, ultraviolet radiation is absorb by ordinary glass. हमारे घर की जो ऑर्डिनरी ग्लास विंडोज होती हैं वो तक भी अल्ट्रावायलेट रेज को ब्लॉक कर देती हैं। तो hence one can not get tanned और सन, sunburn through glass windows, ठीक है। जैसे हम लोग अगर ट्रैवल करते हुए जा रहे हैं कार के अंदर बैठ के, तो कार के जो हमारे विंडो के नॉर्मल ग्लासेस भी हैं वो भी अल्ट्रावायलेट रेज को ब्लॉक कर देंगे। तो कार के अंदर बैठे हो तब तक सेफ हो, जहाँ कार के बाहर जाते हो तो फिर तुम्हें टैनिंग हो सकती है, सनबर्न हो सकता है। Welders wear special glass goggles or face mask with glass windows to protect their eyes from large amount of ultraviolet produced by welding arcs. Welding के करते समय जो वेल्डिंग की, की एक समय जो रेडिएशन एमिट हो रहे होते हैं उनमें अल्ट्रावायलेट रेडिएशन बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी के होते हैं, और उनसे बचने के लिए तुम देखते हो जो वेल्डर्स होते हैं एक शील्ड लेके फेस के सामने रखते हैं, उसमें एक ग्लास लगा रखा होता है, ठीक है ना। वो ग्लास क्या काम कर रहा है बेसिकली, अल्ट्रावायलेट रेडियस रेडिएशंस को ब्लॉक करने के लिए हेल्प कर रहा है, ठीक है। यूजेस, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के uses, due to their short wavelength ultraviolet radiation can be focus into very narrow beams and high precision application such as LASIK eye surgery. तो आई सर्जरी वगैरह जब हम लोग करते हैं उसके अंदर, ठीक है, हमें एक बिल्कुल पिन पॉइंटेड जगह होती है जिस पॉइंट पे हम लोगों को हीट करनी भेजनी होती है, ठीक है। तो इसकी वेवलेंथ शॉर्ट है, इसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है। तुमने सुना होगा एच सी बाय लैम्डा, जितनी वेवलेंथ कम होगी उतने रेडिएशंस के फोटॉन्स की एनर्जी ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है ना। और जितनी एनर्जी ज़्यादा होगी उनको एक पॉइंट पे फोकस करना उतना आसान हो जाता है, ठीक है। तो due to their short wavelength उनके फोटॉन्स की energy H C by lambda, lambda कम तो फोटॉन्स की एनर्जी ज़्यादा, ठीक है। फोटॉन्स को एक पॉइंट पे फोकस करना आसान हो जाता है। लेजर ट्रीटमेंट्स के अंदर हम लोग उसको फिर यूज कर पाते हैं। Ultraviolet lamps are used for killing germs in water purifiers, ठीक है। तुम देखते हो आजकल तुम्हारे घर में जो आर ओज वगैरह आ रहे हैं, वाटर प्यूरिफायर्स आ रहे हैं, उनमें बोलते हैं कि यूवी रेज होती हैं, यूवी रेज के थ्रू जर्म्स किल कर देते हैं। Again ozone layer in the atmosphere भी हेल्प भी कर रहा था, plays a protective role and hence it depletion by C F Cs gas is a matter of international concern, ठीक है। तुम छोटी classes से सुनते आ रहे हो, ठीक है। सी एफ सीज को कम से कम यूज करो, जो हमारे स्प्रे वाले जो परफ्यूम्स वगैरह होते हैं उनको कम से कम यूज करो, क्योंकि उनसे सी एफ सीज एमिट होती हैं और वो हमारी ओजोन लेयर को डिप्लीट कर सकती हैं। क्लियर हो गया यहाँ तक? तो नेक्स्ट हम लोग बात करें एक्सरेज की। एक सेकेंड, चलो नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं एक्सरेज के बारे में। एक्सरेज में क्या है, बियॉन्ड द अल्ट्रावायलेट रीजन, पहले तो बता रखा है एक्सरेज होती क्या है। Beyond the ultraviolet region of the electromagnetic spectrum lies the X-ray region, ठीक है। We are familiar with X-ray क्योंकि एक्सरे तुम देखते रहते हो जगह जगह मेडिकल एप्लीकेशंस में यूज करते रहते हैं लोग, पैर टूट रहा है, हाथ टूट रहा है, एक्सरे कराने जा रहे हैं, तो एक्सरे वर्ड के साथ हम लोग फेमिलराइज ही हैं। तो इसकी वेवलेंथ क्या होती है, it covers the wavelength of about ten की power minus eight metre, that is ten nanometre down to ten की पावर माइनस फोर नैनोमीटर। प्रोड्यूस कैसे होती हैं, तो one common way of generating X-ray is to be bombarding and metal target with high energy electrons, ठीक है ना। आगे ये एक्सरेज हमारे cbse में नहीं है, बोर्ड सिलेबस में नहीं है, पर हमारे iit के सिलेबस में, iit के अंदर एक्सरेज आता है, तो iit के लिए एक्सरेज हमें स्पेशली अलग से पढ़ना पड़ता है। तो वहाँ पे जब हम लोग पढ़ेंगे तो थोड़ा मैं डिटेल में तुम्हें इसको एक्सप्लेन कर दूंगा। उसमें क्या काम करते हैं लोग, एक ट्यूब बना लेते हैं, ठीक है ना, उस ट्यूब में एक मेटल लगा देते हैं, ठीक है, फिलामेंट लगा देते हैं, ठीक है ना, फिलामेंट को हीट अप कर देते हैं। फिलामेंट को हीट करने से इलेक्ट्रॉन एमिट होते हैं, उन इलेक्ट्रॉन्स को हाई पोटेंशियल डिफरेंस से एक्सेलरेट करा के मेटल के सरफेस पे भेज देते हैं। तो ये फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन जाते हैं, मेटल के सरफेस से टकराते हैं और मेटल के सरफेस से कोलाइड करने पे अपनी एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी लूज कर देते हैं, और जो भी काइनेटिक एनर्जी लूज हो रही होती है वो एक्सरेज के फॉर्म में एमिट हो रही होती है। आ रहा है सेटअप समझ में आ रहा है? तो तुम्हारे पास यहाँ पे फिलामेंट, फिलामेंट को हीट अप कर दिया, हीट करने से फिलामेंट ने इलेक्ट्रॉन एमिट कर दिया। सामने एक मेटल लगा रखा है, हैवी मेटल लगा रखा होता है। हैवी मेटल से मतलब होता है metals having large atomic number, large mass number. इन दोनों के बीच में यहाँ पे बैटरी लगा रखी होती है। बैटरी की वजह से पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से फिलामेंट और मेटल के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड, वो इलेक्ट्रिक फील्ड इस इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट कराती है। फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन्स जाके मेटल से टकराते हैं, टकरा के रेस्ट पे आ जाते हैं, और जो भी वो एनर्जी लूज करते हैं, अपनी ये काइनेटिक एनर्जी लूज करते हैं, that energy is converted into radiation and these radiations are called X-rays. ठीक है ना। तो एक्सरेज प्रोड्यूस कैसे होती हैं? तो X-rays can be produced by bombarding a metal target by high energy electrons. ठीक है, यूज क्या है? तो यूज तुम्हें बता ही दिया, मेडिकल यूजेस में काम आता है। तो X-ray are used as a diagnostic tool in medicine and as a treatment of certain form of cancer. ठीक है ना, कुछ कैंसर ट्रीटमेंट में, कीमोथेरेपीज में भी ये एक्सरेज और गामा रेज ही काम आती है। Because x-ray damage और डिस्ट्रॉय लिविंग टिश्यूज और organism, care must be taken to avoid unnecessary exposure. ठीक है ना, देखते हैं तुम लोगों को बोलते ही एक्सरे के अंदर जब रूम में तभी जाओ जब जरूरत है, नहीं जरूरत है तो ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि these exposures are not healthy. Last x-ray के बाद कहानी खत्म करने के लिए हमारा अगला डिस्कशन गामा रेस। ठीक है, गामा रेस क्या होती हैं? तो वेवलेंथ रेंज बता रहे हैं सबसे पहले इसकी। They lie in the upper frequency range of the electromagnetic spectrum. सबसे लास्ट electromagnetic स्पेक्ट्रम का सबसे लास्ट जो रेंज है वो हमारी गामा रेस कहलाती है। Have wavelength of the about 10 की पावर माइनस टेन मीटर to less than 10 की पावर माइनस फोर्टीन मीटर। इनकी फ्रीक्वेंसीज बहुत ज़्यादा होती है, वेवलेंथ बहुत कम होती है। Gamma rays high frequency low wavelength. ठीक है, तो वेवलेंथ की हम बात करें तो 10 की पावर माइनस टेन से कम और कहाँ तक जाती है, 10 की पावर माइनस फोर्टीन मीटर। प्रोड्यूस कैसे होती हैं? तो these high frequency radiation is produced in nuclear reactions and are also emitted by radioactive nuclei. ठीक है ना, तुमने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा रेडियो एक्टिव डिके, तो रेडियो एक्टिव जब डिके हो रहे होते हैं तुम्हारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के, तो उनसे भी तुम्हारी गामा रेस प्रोड्यूस हो रही होती है। ठीक है ना, तो तुमने रेडियो एक्टिव डिके में पढ़, पढ़ा भी होगा केमिस्ट्री में, आगे physics में भी पढ़ोगे, alpha decay, beta decay, gamma decay. तो गामा डिके के अंदर गामा रेज एमिट होती है। ठीक है ना, इसके बाद देयर यूजेस, तो they are use in medicine to destroy cancer cell. Again chemotherapies वगैरह में यूज होती हैं, कैंसर सेल डिस्ट्रॉय करने के काम आती है।
तो चलो ये seven types of electromagnetic waves, पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के स्पेक्ट्रम को हमने सेवन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। तुम लोगों ने अब खूब सारी बातें याद करनी है। याद करने के लिए तुम्हें टेबल बनानी है, ठीक है ना। टेबल में तुमने क्या करना है, तो तुमने मैं बता रहा था जितने भी टाइप की तुम्हारी waves हैं, जितने भी टाइप की electromagnetic waves हैं, तुमने सबकी wavelength range, frequency range, produce कैसे होती हैं, डिटेक्ट कैसे होती हैं, उनके यूजेस क्या होते हैं, ठीक है। तो एनसीईआरटी के अंदर ही तुम्हारे लिए काफी टेबल बना रखी है, ठीक है। वेवलेंथ रेंज, प्रोडक्शन, डिटेक्शन तो इन्होंने बता रखा है। तुमने यही टेबल को थोड़ा सा और इलेबरेट कर लेना है। इसमें दो चीजें और याद ऐड कर लेनी है। इन सारे टाइप्स ऑफ electromagnetic waves की फ्रीक्वेंसी रेंज ऐड कर लेनी है और इनके यूजेस नोट कर लेने हैं। क्लियर हो गया, ठीक है ना। तो जितनी भी electromagnetic waves हैं उनकी wavelength range, frequency range, produce कैसे होती हैं, डिटेक्ट कैसे होती हैं, जो भी अभी हमने डिटेक्शन सॉरी डिस्कशन किया, हर पैराग्राफ में हमने प्रोडक्शन के बारे में पढ़ा, फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ रेंज के बारे में पढ़ा, उनके यूजेस के बारे में पढ़ा। डिटेक्शन जो है डिस्कशन में उन्होंने कहीं नहीं बता रखा, ये टेबल के अंदर ही बता रखा है। तो अलग अलग तुम्हारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव डिटेक्ट कैसे हो सकती है, वो डिटेक्शन इस टेबल के अंदर तुमको सारा प्रोवाइडेड है। तुमने यहाँ से इनको नोट कर लेना है, अपनी टेबल कंप्लीट कर लेनी है, ठीक है ना। तो समझ में आ गया टेबल के अंदर कितने पॉइंट्स हो गए। पहला वेवलेंथ रेंज, दूसरा तुम्हारा frequency range, third production, fourth detection और फिफ्थ यूजेस, ठीक है, क्लियर हो गया। और तुमको यूजेस याद कराने के लिए एक नेट से मैंने तुम्हारे लिए डायग्राम भी निकाल दिया, ठीक है ना, इसको भी तुम देख सकते हो। नेट में गूगल पे सर्च करोगे तो बड़े अच्छे अच्छे डायग्राम्स बना के तुम्हें याद करने में हेल्प करने के तरीके बना रखे हैं लोगों ने, ठीक है ना। तो ये यूजेस के लिए जो तुम्हें यूजेस टेबल के फॉर्म में नहीं, डायग्राम्स के फॉर्म में याद करने होते, ठीक है ना। तो ये तुम्हारे रेडियो waves के यूजेस, रेडियो waves में broadcasting radio waves, microwaves, infrared rays heating काम आ रही है, विजिबल लाइट ऑब्जेक्ट देखने काम आ रही है, अल्ट्रावायलेट रेज, ठीक है, तुम लोगों को ब्लॉक करने के लिए ग्लास वगैरह यूज करने वाला है, स्किन वगैरह को हार्म कर सकती हैं, ठीक है। एक्स रेज, गामा रेज, उनको हमने अभी रिसेंटली अभी लास्ट में डिस्कस किया ही है। तो ये यूजेस वगैरह सारे जो हैं इस तरीके से भी तुम कुछ अपने लिए डायग्राम्स वगैरह बना के भी नोट कर सकते हो, जो भी तुम्हें आसान लगे, ठीक है। तो यही हमारा electromagnetic waves में इतना ही डिस्कशन है। बाकी जो भी फिर और चैप्टर्स में हम लोगों को पढ़ना है एनसीईआरटी के बुक टू वाले के ऊपर बढ़ेंगे इसके बाद हम लोग। तो एनसीईआरटी के बुक वन का लास्ट चैप्टर, कहानी खत्म इसकी यहीं पे।